तो जनाब शुरू करते हैं Index Number के बारे में। देखें Index Number जो होते हैं ना, ये क्या फाइंड आउट करने के लिए इस्तेमाल होते हैं? ये इस्तेमाल होते हैं कि किसी भी चीज़ में, किसी भी क्वांटिटी में ओवर द टाइम क्या चेंज आता है, राइट। फॉर एग्जांपल, जब आप फाइंड आउट करना चाहते हैं किसी भी मुल्क के अंदर या किसी भी जगह में प्राइसेस के बारे में, तो हम लोग कहते हैं कि अच्छा प्राइसेस जो हैं उसमें क्या चेंज आया है ताकि आप इन्फ्लेशन की बात कर सकें, ठीक है जी। Index Number सिर्फ और सिर्फ प्राइसेस के लिए यूज़ नहीं होता या सिर्फ और सिर्फ क्वांटिटीज़ के लिए यूज़ नहीं होता, ये हर वो, हर उस वेरिएबल को कवर करता है, हर उस चीज़ को कवर करता है जो ओवर द टाइम चेंज होती है। फॉर एग्जांपल, आप लोगों ने एक चीज़ सुनी होगी पॉपुलैरिटी इंडेक्स, ठीक है जी। किसी पॉलिटिशियन की पॉपुलैरिटी, किसी शोबिस के आ, बंदे की पॉपुलैरिटी, किसी स्पोर्ट्समैन की, क्रिकेटर की पॉपुलैरिटी, और हम लोग बात करते हैं कि ये बंदा मज़ीद पॉपुलर हो गया है या इसकी पॉपुलैरिटी में कमी आ गई है, पॉपुलैरिटी का भी इंडेक्स कैलकुलेट किया जाता है। इसके अलावा हम लोग एक और इंडेक्स कैलकुलेट करते हैं जिसे हम पॉल्यूशन इंडेक्स कहते हैं। पॉल्यूशन इंडेक्स ये बताता है कि किसी भी एरिया में पॉल्यूशन कितनी है, 2019 में कितनी थी, 2020 में कितनी थी, 2021 में कितनी थी। इस तरीके से कोई भी चीज़ जो कि ओवर द टाइम चेंज हो रही है, एक साल के बाद जिसकी वैल्यू में चेंज आ जाएगा और उसकी नई वैल्यू जब हम अज्यूम करेंगे, इस तरह की तमाम चीज़ों को हम लोग इंडेक्सेस में आइडेंटिफाई करते हैं कि इसकी वैल्यू में चेंज कितना आया है। और फिर हम लोग ये आइडेंटिफाई करने की कोशिश करते हैं कि ये चेंज पॉजिटिव है या नेगेटिव है, इसके बारे में हमें क्या करना चाहिए, ठीक है जी। इसी तरीके से और भी बहुत सारे इंडेक्सेस होते हैं। पॉपुलेशन इंडेक्स, पॉपुलेशन का एजुकेशन इंडेक्स, ठीक है जी। This says कि पाकिस्तान के अंदर एक साल कितने परसेंट लोग एजुकेटेड थे और दूसरे साल कितने परसेंट लोग एजुकेटेड हैं, तीसरे साल कितने परसेंट लोग एजुकेटेड थे, और एजुकेशन में परसेंटेज में क्या इंक्रीज या डिक्रीज आता चला जा रहा है। This is population index, ठीक है जी। आप किसी भी मुल्क के बारे में कोई भी ऐसी न्यूमेरिकल वैल्यू सोचें, उसका एक इंडेक्स क्रिएट किया जाता होगा, राइट। तो सिर्फ और सिर्फ प्राइसेस और क्वांटिटी का जिक्र नहीं होगा, कोई भी चीज़ जो ओवर द टाइम चेंज होती है उसको हम इंडेक्स में कवर करते हैं। हाउएवर आपकी बुक में सिर्फ और सिर्फ हम प्राइसेस और क्वांटिटी के इंडेक्सेस की बात करते हैं और उसके बाद आपको उसके अलावा और कुछ नहीं पढ़ाया जाता। तो Index Number एक बड़ा वास्ट कॉन्सेप्ट है जो कि किसी भी क्वांटिटी के अंदर चेंज जो कि अकर होता है ओवर द टाइम, उसको इवेल्युएट करने के लिए, उसको आइडेंटिफाई करने के लिए, कैलकुलेट करने के लिए इस्तेमाल होते हैं। और इसमें जो फॉर्मूला है वो बहुत ही सिंपल है, राइट। फॉर एग्जांपल आप देखते हैं कि जी आपके पास एक वैल्यू है 2010 की और 2011 की। 2010 में फॉर एग्जांपल पॉल्यूशन इंडेक्स लाहौर का था 325, और 2011 में लाहौर का पॉल्यूशन इंडेक्स इंक्रीज होकर हो गया तीन सौ पैंसठ, राइट। ये दो वैल्यूज़ हैं जिनको हमने आपस में कंपेयर करना है। तो हम लोग जब भी किसी एक साल की पॉल्यूशन को किसी पिछले साल की पॉल्यूशन के साथ कंपेयर किया करेंगे, हमारा फार्मूला यही है कि पॉल्यूशन ऑफ करंट ईयर यानी कि value of current year divided by value of comparison year, जिस ईयर के साथ आप कंपैरिजन करें या उसको हम लोग बेस ईयर भी कहते हैं, मल्टीप्लाई बाय 100, राइट। जब हम करेंगे तीन सौ पैंसठ डिवाइडेड बाय तीन सौ पच्चीस multiply by hundred, we will get an answer which is the pollution index, कि जिसने हमें बताया कि पॉल्यूशन में कितना चेंज आया है, पॉल्यूशन में कितना इंक्रीज या डिक्रीज आया है। तो इसी तरीके से हम लोग प्राइसेस में, क्वांटिटीज़ में, पॉपुलैरिटी इंडेक्स में, हर तरह की चीज़ों में इसी तरीके से इंडेक्स कैलकुलेट करते हैं, राइट। अब पाकिस्तान के अंदर हम लोग Price Index की बात करने लगे हैं और Price Index का जो फार्मूला होता है वो तो बहुत ही सिंपल होता है। फ़र्ज़ करें कि आप ईयर 2020 में हैं और 2021, पेट्रोल की प्राइसेस के बारे में हम बात करने लगे हैं, क्योंकि देखा जाए तो पाकिस्तान के अंदर हम लोग बात करते हैं कि जब पेट्रोल की प्राइसेस इंक्रीज़ होती हैं तो हर चीज़ की प्राइस इंक्रीज़ हो जाती है, राइट। अभी रिसेंटली जो प्राइसेस में इंक्रीज़ या इस तरह की जो चीज़ें आती रही, ये सिर्फ और सिर्फ इस वजह से आती थी, वो जी किराए महंगे हो गए, किराए महंगे हो गए तो सब्जियों को लाने वाली जो बसें हैं उनका पेट्रोल का खर्चा बढ़ गया तो उन्होंने सब्ज़ी महंगी कर दी। इस तरीके से हर हर चीज़ में हम कहते हैं कि पेट्रोल प्राइस का बहुत अमल दखल होता है। इसलिए किसी भी मुल्क के अंदर इन्फ्लेशन या महंगाई का अंदाज़ा उस मुल्क की पेट्रोल प्राइस से लगाया जा सकता है कि उस मुल्क में पेट्रोल प्राइस में क्या इंक्रीज़ या डिक्रीज़ आ रहा है, राइट। फॉर एग्जांपल 2020 में पेट्रोल प्राइस है एक सौ पाँच रुपये और 2021 में पेट्रोल प्राइस हो जाती है एक सौ रुपये। तो हम लोग एक Index Number कैलकुलेट करना चाहते हैं जिसे हम Price Index भी कहते हैं। इसका फॉर्मूला ये होगा, prices of current year divided by prices of base year multiply by 100, right. इससे आपके पास एक आंसर आएगा जो कि परसेंटेज में होगा। जब भी आप किसी भी फ्रैक्शन को आप 100 से मल्टीप्लाई करते हैं तो you get an answer which is in percentage, और ये परसेंटेज आपको बता रही होगी if this percentage is more than 100, ठीक है जी, this means कि इसमें इंक्रीज आया है। If this percentage is less than 100, ठीक है जी, तो इसमें डिक्रीज आया है। और अगर ये परसेंटेज 100 के आसपास 100 ही होगी तो इसका मतलब है कि there is there has been no change. तो Index Number स्टेट्स के प्राइसेस के अंदर कितना चेंज आया है, राइट। अच्छा, Index number की एक और इंटरप्रिटेशन देखते हैं। आप लोग जब इसे कैलकुलेट करेंगे तो आप ऊपर रखेंगे प्राइस, जिस साल का आप इंडेक्स कैलकुलेट करना चाहते हैं, 2020 का इंडेक्स आप कैलकुलेट कर रहे थे, आपने उसको डिवाइड किया दो हज़ार, दो हज़ार इक्कीस का इंडेक्स कैलकुलेट कर रहे थे, 2020 से आपने इसे डिवाइड किया, you get the answer 95%। 95% का एक बड़ा खूबसूरत मतलब है। इसका मतलब ये है कि 2020 में जो चीज़ें आपको 100 रुपये की मिलती थी, अब वो 2021 में वही तमाम चीज़ें आपको पचानवे रुपये की मिलेंगी, राइट। जो आपका Index Number होता है वो आपको बताता है कि जो चीज़ें बेस ईयर में 100 रुपए की मिल रही थी, आज वो कितने की मिलेंगी। For example, if you get the index number 125%, it's mean, percentage को अगर हम इग्नोर करें, कि जो चीज़ आप बेस ईयर में एक सौ पच्चीस रुपए की लेते थे, आज वो एक सौ, सॉरी, सौ रुपए की लेते थे, आज वो एक सौ पच्चीस रुपए की बिक रही, right. So this is the concept of index number. Index number आपको बताते हैं कि ओवरऑल कितना वैल्यू में, कितना इन्फ्लेशन में इंक्रीज आया। देखें इन्फ्लेशन का वर्ड आ गया। इन्फ्लेशन क्या होती है? इन्फ्लेशन इज कि पाकिस्तान में या किसी भी मुल्क में महंगाई कितनी हुई है, उस महंगाई को इंग्लिश में इन्फ्लेशन कहते हैं, ठीक है जी। अब जो इन्फ्लेशन होती है ये परमानेंट इंक्रीज होता है, permanent increase in price levels, right. जो प्राइस लेवल में परमानेंट इंक्रीज होता है उसे हम इन्फ्लेशन कहते हैं, और वो हम लोग पेट्रोल प्राइसेस से इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं।